हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं रेस्पिरेशन और रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में जिसमें हम हम हुमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे respiration क्या होता है श्वर्षन और respiratory system क्या होगा श्वर्षन तंत्र मतलब जो शांस रहने से रिटर जो तंत्र है उसके बारे में पढ़ेंगे हम basically हम respiration को क्या समझते हैं breathing मतलब शांस लेना लेकिन technically जो होता है वो ये होता है कि एक process होती है exothermic process body में जिसमें क्या होती है energy release होती है तो आप respiration को कैसे समझेंगे कि glucose का oxygen के साथ breakdown होना breakdown मतलब glucose और oxygen मिलके क्या बना रही है CO2 बना रही है S2O बना रही है और body में क्या बना रही है energy बना रही है तो इस process को आप बोलोगे respiration तो respiration क्या होगा glucose का oxygen के द्वारा energy में breakdown होना energy बन जाना body में तो ये होगा आपका respiration दो तरह की process होती है एक endothermic और एक exothermic exothermic process में energy release होती है और endothermic process में जो energy है वो absorb होती है respiration जो है वो एक ऐसी biochemical process है जिसमें cells को क्या होती है energy मिलती है energy मिलती है cells को और क्या release होता है carbon dioxide water और ATP ATP क्या है यहां पे energy की currency जो होती है उसको बोलते है ATP इसका full form होता है adenosine triphosphate is the energy currency इसको क्या बोलते है energy currency बोलते है it is high energy molecule होता है that that store the energy जो किसको store करके लगता है energy को store करके लगता है basically दो तरह का respiration होता है एक aerobic respiration और एक anaerobic respiration आपका जो जो aerobic respiration होता है वो oxygen की presence में होता है मतलब oxygen के साथ होता है और जो anaerobic respiration होता है वो oxygen की absence में होता है जो aerobic respiration है oxygen की presence में होने वाला वो होता है humans और animals में और जो anaerobic respiration है जो oxygen की absence में होता है वो bacteria, fungi, algae इन में पाया जाता है आपने पढ़ा होगा कि फिश जो होती है वो कहां से सांस लेती है अपने गिल्स से स्नैक जो होते हैं वो अपने लंग से सांस लेते हैं फ्रॉग जो होते हैं वो अपने स्कीन और लंग दोनों से सांस लेते हैं और जो आपके birds होते हैं वो भी अपने lung से सांस लेते हैं और amoeba जो होता है अपने जो skin का surface होता है उससे सांस लेता है तो अब हम पढ़ेंगे human respiratory system के बारे में कि humans में respiration जो है वो किस तरह होता है human respiratory system को तीन पार्ट में divide कर रखा है कि ये तीन तरह से काम करता है अपर respiratory system जिसमें कौन कोन आएंगे nose, mouth, pharynx, larynx ये सब अपर respiratory system में आएंगे second है आपका lower respiratory system, lower respiratory system में आएगा trachea, lungs, bronchi, alveoli ये किस में आएंगे lower respiratory system में third है आपका respiratory muscles, respiratory muscles जो है वो एक होगा diaphragm, diaphragm के बारे में हम सबसे last में पढ़ेंगे तो इन तीन system जो है तीन पार्ट जो है उसके बारे में पढ़ लेते हैं तो first है आपका upper respiratory system इसमें क्या क्या आएंगे nose, mouth, pharynx, larynx ये सब इसमें work करेंगे तो सबसे पहले जो air है वो कहां से आती है nose से enter करती है जो हमारा नाक होता है उस से enter करती है जो हमारा nose है उस से air जो है वो enter करेगी और CO2 जो है वो out होगी और humans जो है उनके nose में क्या होगा one pair of nostrils nostrils इसको बोलते हैं जो नाक का छेद होता है उनको बोलते है it has a large cavity क्या होती एक large cavity होती है और दो parts में ये divide होते है और क्या होता है एक thin bone होती है और membrane होती है nose में the fine hair और क्या होते है nose hair होते है जिनको cilia बोलते है जो क्या करते है जो dust particles है जो air के थुरू हमारी body में enter कर रहे हैं उनको ये filter करते है और क्या होता है nose में mucos होता है mucos जो होता है वो nose water को बोलते है जो क्या करता है उस passes को उस रास्ते को क्या करता है moist gila करता है and help in trapping dust particles और dust particles को trap कर लेता है जैसे ही nose में air enter होती है nozzle hair और mucos क्या करते है उनको heat कर देते है फिल्टर कर देते है ताकि क्या हो उनका filter अच्छी से हो जाए और जो dust particles है वो body में enter ना कर पाए अच्छा आपने कभी देखा होगा कि आप गयम जगह से ठंडी जगह में आते हैं या ठंडी जगह से गयम जगह पे जाते हैं तो आपके सिर्दर्द होने लग जाता है और चक्करान लग जाते है ऐसा क्यों होता है क्योंकि जो air का temperature है वो अलग होता है तो air के temperature में change आने की वज़े से सरदर्द और चक्कर होते हैं सेकिंड है आपका mouth mouth से air enter तो होती है लेकिन वो क्या होती है pure नहीं होती है जितनी fresh और जितनी pure जो air है वो आपके nose से आती है वैसे mouth से नहीं आती है क्योंकि यहां पे क्या होता है कोई भी purification नहीं होता है air का थर्ड है आपका pharynx हमने digestive system वाले पार्ट में पढ़ा था कि जो pharynx होता है वो खाने को क्या करता है swallin food करता है मतलब कि उसको निगलने में मदद करता है it is chimney like muscular structure यह muscular structure होती है जो कैसी होती है chimney जैसी दिखती है जो आपका pharynx है वो food pipe और wind pipe का common part होता है मतलब sansk वाली जो नली है और भौजन वाली जो pipe है उन दोनों का यह common part होता है next है आपका larynx larynx जो होता है वो pharynx सही connected होता है लेकिन इसका जो man come होता है वो होता है production of sound मतलब sound को produce करना sound को produce कैसे करेगा यह larynx जो होता है वो एक voice box होता है मतलब जिससे voice generate होती है इसमें क् vocal cords होते हैं जो air से vibrate होते हैं और sound generate करते हैं तो यह क्या होगा larynx जो है वो sound board या फिर voice box की तरह काम करता है इसमें special structures होती है vocal cords अब हम पढ़ेंगे lower respiratory system में lower respiratory system में कौन को नाएंगे trachea, bronchi, alveoli और branclus तो first है आपका ट्रेक्या जिसको wind pipe भी बोलते हैं wind pipe मतलब जहां से air जो है वो enter करती है ये क्या होती है? C-shape tube होती है जो करीब 5 इंच की होती है और ट्रेक्या का सबसे main काम क्या होता है? air को lungs तक transfer करना second है आपका bronchi and bronchiol आपका जो ट्रेक्या होता है wind pipe जो होती है वो दो पार्ट में divide हो जाती है right और left bronchi तो आपका जो primary division of trachea है वो क्या होगे? bronchi होगी और जब bronchi जो है वो lungs में जाके divide हो जाती है तो वो फिर क्या बनाती है? bronchus बनाती है और जब bronchus divide होती है तो वो बनाती है LWa-ali LV-OLEE जो है वो branches की तरह होती है जो last का end point होता है वहां present होती है gases exchange occur जो gases का exchange होता है gases आपस में exchange होती है वो कहां होती है LV-OLEE में होती है LV-OLEE जो है उनको surface area provide करवाता है जिससे जो gases का exchange है वो अराम से हो जाए It is non-ass cell of lungs यह lungs की cell भी कहलाती है इनकी जो structure होती है वो grabs जैसी है बटन जैसी होती है और यह क्या होती है structural और function unit होती है respiratory system की और इनका काम क्या होता है गैसों का exchange करना O2 जो है उनको in करना है और CO2 को बाहर निकानना आपके जो lungs होते हैं वो दो होते हैं तो एक lung में कम से कम एक लाग एलवोली present होती है जो आपके lungs होते हैं वो pink color के होते हैं थोड़ से pinkish color के होते हैं soft होते हैं और flexible होते हैं और यह कहां present होते हैं? यह chest cavity में present होते हैं यह दो तरह के होते हैं right lung और left lung Left Lung जो थो है वह छोटा होता है और जो Right Lung है वह बड़ा होता है वह चोटा क्यों होता है? जरुक्स होता है वह क्योंकि लफ लंग होता है वो अंदर के तरफ थोड़ा दसा हुआ रहता है इसमें क्या होता है? कार्डियक नोज होता है जहां पर हार्ट प्रेजेंट होता है आपका जो हार्ट है वो लेफ्ट लंग में प्रेजेंट होता है और लंग्स का वेट कितना होता है 1.3 से लेके 1.5 kg तक 1.3 से 1.5 kg तक इसका वेट होता है lungs जो है वो किसी बने होते हैं lungs are made up of bronchi, alveoli, blood vessels, lymph vessels, flexible fibers, membranes और many cells से बने कर बना होता है man lungs are heavier than female lungs जो man lungs होते हैं लड़कों में जो lungs होते हैं वो heavy होते हैं female lungs से और सबसे main काम क्या होता है the main function of the lungs is perform the exchange of gases गैसों का exchange करना कहां पे होगा? lungs में होगा और कौन से पार्ट में? alveoli में जो आपके दोनों lungs हैं उनमें भी क्या होंगे? lops होंगे lops से क्या होंगे वो? मतलब different parts में divide होए रहेंगे जो आपका right lung है उसमें 3 lops होंगे और जो left lung है उसमें 2 lops present होंगे तो एक बार अपन इसकी structure देख लेते हैं इसकी structure जो है वो इस तरह से होगी ये क्या होगा? right lung जो size में क्या होगा? बड़ा होगा ये क्या होगा? left lung जो size में थोड़ा छोटा होगा ये छोटा क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे क्या है? कार्डियक नोच जहाँ पे क्या होता है? heart present होता है heart space होता है ये कार्डिक नोच को क्या बोलेंगे? heart space बोलेंगे और ये क्या है? ये lops है ये upper lops ये middle lops और ये lower lops जो right lung है उसमें 3 lops होते हैं और जो left lung है उसमें 2 lobs होंगे जिनको upper lobs और lower lobs बोलेंगे और ये क्या है आपका larynx जिसको क्या बोलेंगे voice box मतलब larynx जो है वो voice को generate करता है और यहाँ पर एक इतना सा छोटा सा उबरी वी bon रहती है जिसको बोलते हैं kartilog kartilog जो है वो males में present होता है आपने देखा होगा ये गले के साइट थोड़ी सी उबरी हुई बोन्स रहती है मेल्स में जो लड़के होते है उनके गले में थोड़ी सी उबरी हुई बोन्स रहती है जो क्या काम करती है जो मेल्स में जो साउंड है उसको डीपनेस देती है मतलब उनके आवाज जो है थोड पूल उ नंग्स में जाएगी तो जो इन ट्राक्या का फर्स्ट डीविजन हो रहा है तो ये और ये क्या होंगी। ब्रॉन काय होंगी पुब ईह जो ब्रॉन काय है वो अंदर जाके कुछ इस 지तरय की स्रुक्चर बनाती है और इन स्रुक्चर को क्या बोलते हैं इनको भोलते हैं broncolus य 거죠 जा इस तरह से structure बन जाती यह च्छ को बोलते हैं यह इक लंग में कम से कम कितनी होती है यह एक लंग में कम से कम एक लाग तक प्रजंट होती है और जो आपके लंग्स हैं उनके चारो तरफ क्या होगी एक membrane होगी जिसको बोलोगे plura, क्या बोलोगे plura, और दोनों लंग के बीच में जो यह space है उसको बोलते हैं medias tenum क्या बोलते हैं medius tenum और left lung और right lung के नीचे की साइड एक muscular shape में क्या present होता है diaphragm present होता है diaphragm जो होता है वो chest वाले पार्ट और stomach वाले पार्ट को अलग-अलग करता है diaphragm जो होता है वो एक muscular organs होता है इसका मतलब ये पूरे तरह से muscles से बना हुआ होता है जो दोनों lungs के बीच में या फिर जस्ट नीचे होता है और ये क्या control करता है ये respiration rate को control करता है किसको control करता है respiration rate को आपने देखा होगा कि आपको कई बार क्या आने लग जाती है हिचकी आने लग जाती है जो mostly अपन बोलते हैं कि कोई याद कर रहा है लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है हिचकी आपको तब आती है जब आपकी body में जो air enter हुई है उसमें CO2 की मात्रा carbon dioxide की मात्रा ज़्यादा हो तब आपको क्या आती है हिचकी आती है तो अगर आप जोड़-जोड से सांस लेते हैं deep सांस लेते हैं deep breath देते हैं तो क्या होगी आपकी हिचकी बंद हो जाएगी तो primary division of trachea trachea का primary division मतलब सबसे पहले बाहर जब division हुआ था तो उसको क्या बोला था हमने bronchi बोला था और जब bronchi का first division हुआ था जब ये bronchi जो है छोटी छोटी ये shape में divide हो गई थी तो उसको क्या बोला था bronchi बोला था और जब bronchi का भी division हो गया तो उसको क्या बोलोंगे LV आली बोलोंगे आपने सुना होगा कि जो लोग smoking करते हैं उनके lungs खराब हो जाते हैं तो lungs में कौनसी cells जो है वो damage होने लग जाती है वो होती है bronchi या bronchi लस ये क्या होती है damage या फिर block हो जाती है तो कौनसी cells जो है lungs में damage हो जाती है smoking करने से bronchi अब यहां हम देखेंगे कि जो एक LV ओली है वो किस तरह से काम करती है lungs में कितनी LV होती है 1 lakh पर lung तो हम बात कर रहे हैं एक LV ओली की जो किस तरह काम करती है lungs में जो LV ओली है वो gases का exchange करती है और blood का purification करती है इसमें क्या होता है जो oxygen जो है वो enter करती है और CO2 जो है वो trachea से बाहर निकलती है आपको पता है कि जो भी nutrition वगर हैं वो सब किस में गुले हुए रहते हैं blood में गुले हुए रहते हैं तो जब आपका heart से impure blood आएगा जिसको कौन लेके आएगा परिमेंटरी आर्टरी इंप्यूर ब्लड का मतलब क्या है इसमें oxygen की मात्रा जो है वो कम है और CO2 की जो quantity है वो ज़्यादा है तो अपने environment में क्या होता है oxygen की मात्रा जादा होती है और carbon dioxide की मात्रा कम होती है तो जैसे ही air enter करेगी तो उस air में oxygen की मात्रा क्या होगी जादा होगी और CO2 की मात्रा जो है वो कम होगी तो यहाँ पर आके जब यह mix होगी तो यहाँ से क्या होगा CO2 जो है वो out हो जाएगी और oxygen की मात्रा जो है वो भढ़ जाएगी इसी तरह respiration का जो process है वो चलता रहता है तो जब यहدة इस side जाएगी palumary ven के तरफ यह क्या थी? palumany artery अब यह क्या है? पैलमany ven अब इसमें जो है यह oxygen की मात्रा जादा हो गए और CO2 की मात्रा जो है वो कम होगे तो यह जो blood जाएगा वो क्या होगा? pure blood मतला oxygenated blood होगा और जो impure blood है वो deoxygenate blood होता है तो यह जो प्रॉसेस है पूरी वो किस कौन सी है? डिफ्यूजन प्रॉसेस है डिफ्यूजन प्रॉसेस में क्या होता है? जो आपके air है वो high pressure से low pressure की तरफ जाती है मतलब अब lung से जो heart की तरफ ब्लड जाएगा वो pure blood होगा इस कौन सी प्रॉसेस हो रही है यहाँ पे? जो आपकी glucose है वो oxygen की साथ मिलकर breakdown हुआ और क्या-क्या बना? CO2 बनी, H2O बना और ATP के रूप में आपकी energy store हुई CO2 तो क्या है? Release हो जाएगी ठीक है? तो इस तरह की प्रॉसेस LVOLI में होती है अब है आपका respiratory muscles respiratory muscles की तरह कौन काम करता है? diaphragm काम करता है और हमने पढ़ा कि यह किस के लिए responsible होता है? respiration respiration के लिए यह responsible होता है it is a thin layered structure एक पतली सी structure होती है जो किस से बनी होती है? skeletal muscles से बनी हुई होती है जो कहाँ पे होती है? chest cavity के bottom में chest cavity जो होती है दोनों lungs के बीच में जो space होता है उसके नीचे की तरफ होती है और क्या करती है? जो respiration rate है उसको control करती है जैसे ही air enter होती है lungs में फिर क्या होती है? nose से CO2 gaze जो है वो बाहर release हो जाती है तो यह जो diaphragm है वो इस तरह से काम करता है अगर आपको पूछे कि respiratory pigment of human body मतलब respiratory pigment क्या होगा human body का तो आप बोलोगे hemoglobin क्यों? क्योंकि यह blood में present होता है और जो भी मतलब यह respiratory system जो भी work करता है उसमें क्या होता है? blood के साथ साथ जो आपकी air है उसका exchange होता है तो respiratory pigment कौन सा होगा? hemoglobin humans जो है वो एक मिनट में कितनी बार साथ लेते हैं? 12 to 16 times साथ लेते हैं मतलब एक मिनट में हम 12 से 16 बार साथ लेते हैं और चिल्डरन में इसकी जो rate होती है वो ज़्यादा होती है more than 20 यह एक मिनट में जो बच्चे हैं वो 20 बार साथ ले सकते हैं और आपका respiration fuel कौन सा होता है? मतलब वो fuel वो इंधन जो respiration में काम आता है वो होता है आपका glucose और last में final product क्या बनता है? आपका energy बनती है जो किसकी form में होती है? ATP की form में ATP की full form क्या होगी? adenosine triphosphate और जो आपकी respiration की process है उसको किस से measure किया जाता है? इस्पिरो मीटर से इस्पिरो मीटर से इसको measure किया जाता है तो हमने पढ़ा कि air जो है वो nose से enter हुई फिर किस में गई? pharynx में गई larynx में गई trachea में गई और last में कहां गई? larynx में गई और larynx से क्या होगा? gas का air का exchange होगा और CO2 बाहर जाएगी और O2 जो है वो body में enter कर जाएगी आज के लिए इतना ही thank you